आयोध्या मामले को लेकर देश भर में सुरक्षा के पोक्ता इंतिजाम है एक तरफ Ministry of Home Affairs ने सभी राज्यों को अलर्ट किया है तो वहीं सोशल मीडिया पर कड़ी नजर है इसलिए जो लोग WhatsApp गुरुप चलाते हैं उनके लिए भी ये ख़बर बेहद जरूरी है गाजियाबाद में पुलिस अधिकारी WhatsApp गुरुप पर सीधे नजर रख रहे हैं एडवाईजरी जारी करके WhatsApp गुरुप एड्मिन को कहा गया है कि किसी भी तरह की गलत पोस्ट के बाद सीधे गुरुप एड्मिन पर भी कारेवाही की जाएगी इस बात को देखते हुए गाजियाबाद के जादतर WhatsApp गुरुप एड्मिन ने आयोध्या मामले में फैसला आने के बाद तक के लिए गुरुप की सेटिंग को बदल दिया है इस सेटिंग के तहत सिर्फ गुरुप एड्मिन ही मैसेज डाल सकता है बाकी लोग सिर्फ मैसेज रीड कर सकते है WhatsApp की इस सेटिंग को ओनली एड्मिन सेटिंग कहा जाता है देरशाम गाजियाबाद में मंडल स्तर पर अधिकारियों की एक मीटिंग का भी आयोजन किया गया जिसमें आईजी और मंडल कमिशनर के अलावा तमाम अधिकारी मौजूद रहे इसमें भी सुरक्षा को लेकर तमाम दिशानिर्देश अधिकारीयों को दिये गए हैं इसमें भी मीटिंग की है क्या है जो को फेरी अधिकारी में जाए जो प्रफला में में डाले अगर कोई उसको दिटा गूसे कई करें इसको सीचना जे किस्तरा के मैसिज कहा सेय। तो क्या एक्षिन गिलिए जाएगा चूछता कि मेसिज डालेगा, अगर डिलिट नहीं किया जाते हैं और यह वायल किया जाता है एकदम एक्षिन गिया जाएगा और ऐसा कोई भी होगाज के खिलाफ कानूनी कारवाई की जाएगे, मुकर्मा गिखा जाएगा झीव चीव दो कर दो